Welcome to target classes with harish sir. आज के वीडियो में हम SUPER TET 2020 जो SUPER TET होने वाला है, अब इसका एग्ज़ाम 2020 में तो होने की उम्मीद नहीं है, 2021 में होगा। तो इसका SYLLABUS डिस्कस कर लेते हैं कि अभी जो पुराना SYLLABUS है आयोग के द्वारा निर्धारित किया गया है, उसी SYLLABUS के अनुसार अभी हम लोग तैयारी करेंगे। अब जैसे ही नया SYLLABUS अपडेट किया जाएगा, आप लोग को नए SYLLABUS की सूचना दे दी जाएगी। तो देख लेते हैं कि इनका जो SYLLABUS है वो कितने नंबर का एग्ज़ाम आता है, SYLLABUS में क्या-क्या आता है, किस तरीके से हमको पढ़ना है, क्या हम लोग को आ रहा है, क्या हम लोग को पढ़ना है, क्या पढ़ चुके हैं, ये सब देख लेते हैं। तो ये जो एग्ज़ाम होता है SUPER TET का, ये होता है 150 नंबर का। ये एग्ज़ाम होता है 150 नंबर का। इसका जो पहला पेपर हुआ था उसमें कट ऑफ का जो निर्धा-, उत्तीर्णांक निर्धारित किया गया था, ये निर्धारित किया गया था 40 और 45। इसकी जो भर्ती हुई थी 68,500 की। दूसरी भर्ती अभी जो प्रेजेंट टाइम में चल रही है, इसका उत्तीर्णांक जो निर्धारित किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, वो निर्धारित किया गया 90 और 97। इसका उत्तीर्णांक निर्धारित किया गया 90 और 97। इसमें पदों की संख्या थी 69,000। और अब जो नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली है उसमें पदों की संख्या कम से कम होगी 56,000, छप्पन पचपन हज़ार ये संख्या अप्रॉक्सीमेट होगी, जिसमें आवेदनकर्ता भी कम से कम 10 लाख के आसपास होंगे, क्योंकि इस बार N I S D L Ed को भी मान्यता मिल गई है। अब आगे क्या होता वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन अभी हम लोग को उस हिसाब से तैयारी करने की, हाँ हम लोग 10 लाख को मान के चलते हैं कि हाँ हमारे सामने 10 लाख प्रतियोगी होंगे, तो उसमें उसके लिए हमको किस तरीके से मेहनत करनी है, कितना पढ़ना है, तो किस स्तर की पढ़ाई करनी है, तभी हमको एक सीट अपनी रिजर्व हो पाएगी, तभी तो एक सीट हम लोग को मिलेगी। तो उसके लिए स्ट्रेटजी देख लेते हैं क्या है। तो जो एग्ज़ाम होता है इसमें इसका जो स्तर होता है, एग्ज़ाम का स्तर इंटरमीडिएट का होता है। इसमें भाषा हिंदी व अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन कक्षा 12 स्तर तक के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। दूसरा होता है डीएलएड से रिलेटेड है, शिक्षण कौशल, बाल मनोविज्ञान, सूचना तकनीकी, इसमें कंप्यूटर आ जाता है, जीवन कौशल प्रबंध अभि एवं अभिवृत्ति डीएलएड पाठ्यक्रम स्तर, जो डीएलएड में आप लोगों ने डीएलएड बीएड में पढ़ा है, ये उससे रिलेटेड SYLLABUS में दिया हुआ है। तो SYLLABUS में हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश, जो हिंदी संस्कृत इंग्लिश है ये पूछा जाता है 40 नंबर का।
अब हिंदी आती है उसमें बीस नंबर की, आपकी संस्कृत आती है दस नंबर की, इंग्लिश भी आती है दस नंबर की। तो हिंदी तो सभी के लिए यूपी टेट में भी कंपलसरी रहती है, सुपर SUPER TET में तो कंपलसरी रह, तीनों सब्जेक्ट रहेंगे, और आपका सी टेट में भी हिंदी कंपलसरी रहती है। लेकिन कुछ लोग संस्कृत और इंग्लिश, कुछ लोग को संस्कृत आती है तो संस्कृत ले लेते हैं, कुछ लोग को इंग्लिश आती है तो इंग्लिश ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, आपको दस दस नंबर में संस्कृत और इंग्लिश दोनों सब्जेक्ट मिलेंगे। इसका SYLLABUS क्या होता है, SYLLABUS में ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। इसमें दिया होता है वर्ण विचार, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, तत्सम, तद्भव, संज्ञा, लिंग, वचन, कारक, जितना भी हम लोगों ने यूपी टेट में पढ़ा हुआ सेम टू सेम वही SYLLABUS इसमें SUPER TET का भी होता है। ये आता है चालीस नंबर में। नेक्स्ट है विज्ञान। दैनिक जीवन में विज्ञान, गति, बल, ऊर्जा, दूरी, प्रकाश, ध्वनि, जीवों की दुनिया, मानव शरीर, स्वास्थ्य, स्वच्छता एवं पोषण, पर्यावरण, इससे रिलेटेड जो दस नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। इसके लिए आपको कक्षा छः, सात, आठ N C E R T base जो बुक चलती है उसको पढ़ लेना है, क्योंकि उसको पढ़ने के बाद क्या होता है कि हम लोग को कुछ लगने लगता है कि साइंस में हाँ ये क्वेश्चंस हमारे पढ़े हुए आए हैं। तो ये दस नंबर का वेटेज होता है साइंस का, और जो वेटेज होता है बीस नंबर का ये होता है मैथ्स का। बीस नंबर का जो मैथ्स का वेटेज होता है, और बीस नंबर ये आपका तीस नंबर का भी एक मिलेगा, ये समसामयिकी एवं घटनाएँ, ये तीस नंबर, ये पचास नंबर जो होते हैं यही आपके सिलेक्शन के लिए मेन होते हैं। बीस मैथ्स का और तीस जो करंट अफेयर जीएस जी के होता है वो मेन होता है। तो ये पचास नंबर का भी हम बताएँगे किस तरीके से पढ़ना है। नेक्स्ट आता है आपका पर्यावरण और सामान्य अध्ययन, जो आपने यूपी टेट में पढ़ा था सेम वही SYLLABUS है पर्यावरण सामान्य अध्ययन का, तो ये आता है दस नंबर का। नेक्स्ट है शिक्षण कौशल, ये डीएलएड स्तर के क्वेश्चन आते हैं, इसमें भी दस नंबर के आते हैं। बाल मनोविज्ञान यूपी टेट में आप लोग पढ़े हुए हैं, वही SYLLABUS है सेम दस नंबर का, बस थोड़ा सा इसमें डिफरेंस होता है, बाकी सब वही है। और करंट अफेयर्स तीस नंबर का करंट अफेयर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है पार्ट इसका, करंट अफेयर्स एंड दूसरा मैथ्स, इसके लिए अभी डिस्कशन करेंगे। तार्किक ज्ञान, ये होता है रीजनिंग। रीजनिंग में कुछ चैप्टर्स होते हैं, जैसे पाँच नंबर का आना है चैप्टर, इसमें SYLLABUS तो पूरा दिया हुआ है रीजनिंग का, लेकिन हमको पढ़ना क्या है जहाँ से पाँच नंबर का इसमें मिल जाए, तो वो कुछ चैप्टर्स हैं आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे वो सारे चैप्टर्स, जिस तरीके से पढ़ाए आते हैं एग्जाम्स में क्वेश्चन, सारे चैप्टर्स आपके कवर किए जाएँगे। नेक्स्ट है सूचना तकनीक यानी कंप्यूटर।
जो कंप्यूटर का SYLLABUS है, कंप्यूटर में प्रेजेंट टाइम में आप लोग के कम से कम 250 से 300 क्वेश्चंस करा दिए गए हैं। 500 की श्रृंखला चल रही है, इस श्रृंखला को बढ़ा के अभी 1000 की श्रृंखला किया जाएगा, क्योंकि 5 नंबर का जो ये कंप्यूटर आता है ये आपका कहीं से एक भी क्वेश्चन छूटने ना पाए, 5 का 5 यहाँ पे मिल जाए। नेक्स्ट है जीवन कौशल एवं अभिवृत्ति, ये जो जीवन कौशल प्रबंध एवं अभिवृत्ति ये आता है 10 नंबर का, ये टोटल हो जाता है 150 नंबर का। अब ये देख लेते हैं कि प्रेजेंट टाइम में क्या-क्या पढ़ाया जा रहा है। तो प्रेजेंट टाइम में आपका हिंदी जो 20 नंबर की चल रही है, साइंस भी च-, चलाई जा रही है 10 नंबर की, मैथ्स भी पढ़ाया जा रहा है। मैथ्स में आपका पहला चैप्टर चल रहा है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम से रिलेटेड 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस कराए जा चुके हैं और भी अभी कराए जाएंगे उसमें। अभी क्योंकि एग्ज़ाम के लिए थोड़ा सा टाइम है तो आराम से पढ़ना है, सब पढ़ना है, ये नहीं कि जल्दबाजी में थोड़ा सा एक महीना बचता है तब पढ़ना शुरू करें। अभी से पढ़ना शुरू करना धीरे धीरे, क्योंकि कछुए की चाल से चलते जाएंगे। जब अगर टाइम मिला है तो उसका यूज़ करें, ये नहीं कि लॉकडाउन चल रहा है तो पढ़ाई नहीं करेंगे, लॉकडाउन में भी उसको यूज किया जा सकता है। आप पढ़ें, थोड़ा पढ़ें लेकिन सॉलिड पढ़ें। नेक्स्ट है जियोग्राफी ईवीएस। जो जियोग्राफी है ईवीएस है, ये भी 10 नंबर का इस समय प्रेजेंट टाइम में चैनल पर चल रहा है। नेक्स्ट सब्जेक्ट आता है आपका जीएस जी के करंट अफेयर्स, और जीएस जी के करंट अफेयर्स के वीडियो चल रहे हैं, इसको हमने अब साप्ताहिक में बदल दिया है। जो करंट अफेयर्स का वीडियो है इसको साप्ताहिक, आपको सप्ताह में जितने भी जैसे 7 दिन होते हैं, सातों दिन का करंट अफेयर्स एक दिन में मिल जाएगा, क्योंकि करंट अफेयर्स में बनाने में टाइम भी बहुत लगता है, तो इसलिए हमने इसको सातों दिन का एक दिन में देने का प्लान बनाया हुआ है, क्योंकि अदर सब्जेक्ट्स को भी लेके चलना है। क्योंकि ये 30 के 30 नंबर जो आते हैं आपके 30 में से 25 करंट अफेयर्स से रिलेटेड होगा, और जीएस और जीके जो आता है आपको सामान्य अध्ययन से, उसमें से 5 नंबर का मिलेगा, ठीक। और कंप्यूटर 5 नंबर का, ये भी हमारे चैनल पर चल रहा है, रीजनिंग भी चल रही है, और बाल विकास, ये टोटल 110 नंबर का जो CLASSES हैं ये प्रेजेंट टाइम में रन हो रही हैं हमारे चैनल पे। जो सब्जेक्ट बच रहे हैं उसमें ये है संस्कृत, इंग्लिश, जीवन कौशल और शिक्षण कौशल। अब इसको भी जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा। तो हम यहाँ पे जीवन कौशल, शिक्षण कौशल और बाल विकास को एक में मर्ज कर देंगे। जो ये 30 नंबर का होता है ये तीनों एक ही से रिलेटेड होते हैं, तो इन तीनों को हम एक में मर्ज कर देंगे। ये 10 नंबर का भी चल रहा है, इसमें 20 नंबर और मर्ज कर देंगे, 30 इसमें हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा 130, और बचेगा संस्कृत और अंग्रेजी। तो संस्कृत और अंग्रेजी की रैंडम CLASSES चला देंगे। संस्कृत, इंग्लिश और हिंदी का SYLLABUS ज़्यादा ब्रॉड नहीं है, तो इसलिए इनके रैंडम CLASSES मिलेंगी आपको, और बहुत जल्द ये CLASSES आपको मिलना शुरू हो जाएंगी।
तो ये टोटल बन जाता है 150 नंबर का। ये था आपका SUPER TET की तैयारी का। और इसी तरीके से सेम आपका आ जाता है KVS का। अब KVS में क्या होता है, KVS में जितने भी सब्जेक्ट अभी हमने डिस्कस किए हैं सारे सब्जेक्ट आते हैं। तो उसमें आता है हिंदी 20 मार्क्स का KVS में, इंग्लिश आता है 20 मार्क्स का, मैथ्स आता है 20 मार्क्स का, साइंस आता है 20 मार्क्स का और EVS आता है 20 मार्क्स का। KVS में जो KVS PRT का एग्जाम होता है उसका डिस्कस कर लेते हैं। और एक आता है CDP यानी बाल विकास, वो भी आता है 20 मार्क्स का। तो ये 1 2 3 4 5 6, ये हो गया 120 नंबर का आपका KVS का। और रीजनिंग आ जाती है उसमें 10 नंबर की, जबकि रीजनिंग इसमें कितने नंबर की आती है SUPER TET में 5 नंबर की, पढ़ना सब वही है। और GS GK current affairs इसमें आता है SUPER TET में 30 नंबर का, जबकि KVS में आता है 10 नंबर का। जब हम SUPER TET की तैयारी करेंगे तो KVS की उसी में हो जाएगी। कंप्यूटर आता है SUPER TET में 5 नंबर का, जबकि KVS में आता है 10 नंबर का। तो ये 30 इसमें प्लस कर देंगे तो ये KVS का कितना हो गया 150 नंबर का। KVS का एग्जाम भी होता है 150 का, जिसका पेपर दो पार्टों का होता है, यानी पेपर में पार्ट 1 पार्ट 2 दिया होता है। जनरल पार्ट में आता है आपका इंग्लिश, जो अभी हमने 20 मार्क्स बताया, तो जनरल में भी 10 नंबर का आता है, वही इंग्लिश पार्ट 2 में आपको 10 नंबर का मिलेगा, यानी 70 नंबर का होता है जनरल पार्ट, और दूसरा जो सब्जेक्टिव पार्ट होता है वो 80 नंबर का होता है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो SUPER TET की अगर तैयारी कर रहे हैं तो KVS के साथ में होती रहेगी तैयारी, क्योंकि KVS और SUPER TET का SYLLABUS सेम है, बस नंबर में डिफरेंस है कि कितने नंबर का क्या आता है, बाकी SYLLABUS आपका पूरा सेम है। तो ये आप लोग को तैयारी करनी है और डेली जितनी भी वीडियोज डाली जाती हैं चैनल पे उन सभी वीडियोस को देखना है। क्या करना है, क्योंकि उन वीडियोस को देखने से क्या होगा, आप लोग एक बार वीडियो देख लेंगे तो माइंड में आपके फीड रहेगा। कुछ भी नहीं, आप अगर पढ़ाई में इस समय लॉकडाउन चल रहा है तो लॉकडाउन में आपको लग रहा है कि पढ़ने में मन नहीं लग रहा, तब भी आप एक वीडियो चला के रख लीजिए, उसका वॉल्यूम बढ़ा दीजिए। आप कोई वर्क कर रहे हैं तब भी वर्क करते हुए आपके माइंड में वो जब क्वेश्चंस बोले जाएंगे तो माइंड में जाएंगे, तो जब माइंड में जाएंगे तो वो लर्न रहेंगे। और जब आप तैयारी को स्मूथली पढ़ना शुरू करेंगे, तैयारी करना शुरू कर देंगे, तो उस समय आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वरना क्या होता है कि जब आप तैयारी करने बैठते हैं तब ये नहीं समझ में आता है कि ये 14 सब्जेक्ट हैं, इसमें क्या पढ़ें क्या छोड़ें। तब यही लगता है कि क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है और कैसे पढ़ना है। तो इसलिए अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, जिससे कि अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सकें। नमस्कार।